कक्षा 11वीं गणित, ये जो प्रश्न है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वार्षिक परीक्षा में आता ही है, इसलिए क्या करना है, इसको अच्छे से बना लेना। देखिए क्या लिखा है, दीर्घवृत्त में नाभि और शीर्षों के निर्देशांक, शीर्ष दीर्घ और लघु अक्ष की लंबाइयाँ, उत्केंद्रता तथा नाभिलंब जीवा की लंबाई ज्ञात करना है। प्रश्न में लिखा है एक्स स्क्वायर बटे छत्तीस वाई स्क्वायर बटे सोलह बराबर एक। तो इसका क्या करते हैं, तुलना करते हैं। तो दीर्घवृत्त का समीकरण होता है, <clears throat> इसका तुलना करना, तो इसका तुलना जो होता है दीर्घवृत्त का समीकरण, तो दीर्घवृत्त का समीकरण की तुलना, समीकरण की तुलना, ये दीर्घवृत्त का समीकरण है, इसका तुलना करेंगे हम एक्स स्क्वायर बटे A square plus Y square बटे बी स्क्वायर बराबर एक से। इसका क्या करेंगे, तुलना करने पर। अब तुलना करेंगे, ध्यान देना, ये x square x square cut जाएगा, तो ए स्क्वायर बराबर छत्तीस, नीचे का नीचे से होगा, और बी स्क्वायर बराबर सोलह, तो इसको याद रखना है। ए स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, छत्तीस। तो यहाँ से हम ए का मान निकालेंगे, तो इस प्रकार ये क्या, और ये हो जाएगा बी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, सोलह। देखिए पहला का पहले से, तो ए स्क्वायर बराबर छत्तीस, बी स्क्वायर बराबर सोलह। अब देखिए यहाँ से ए और बी का मान निकालना है, तो हम देखिए इसको ए स्क्वायर क्या छत्तीस को हम छः का स्क्वायर लिख सकते हैं, छः का स्क्वायर छः छक्के छत्तीस, और वैसे ये बी स्क्वायर सोलह को हम क्या लिख सकते हैं, चार का स्क्वायर। तो इस हिसाब से ये दोनों कट जाएगा और ए बराबर कितना बचेगा, छः, और इसमें बी बराबर कितना बचेगा, चार। समझ में आया? तो ये हो गया ए का मान और ये क्या हो गया, बी का मान। अब यहाँ से आपको याद रखना है दो कंडीशन, एक तो देखो यहाँ पर छः बड़ा है कि चार, तो बड़ा कौन, छः, तो छः बड़ा इसलिए क्या हो गया, ए बड़ा बी। तो अलग अलग फार्मूला होता है। अगर देखिए अगर बी बड़ा होता तो उसका फार्मूला अलग होता है और ए बड़ा है तो उसका फार्मूला अलग है। तो यहाँ पर देखो छः बड़ा है तो ए बड़ा है बी से, तो यहाँ पर फार्मूला होगा। अब हम सबको निकालना है ना, इतना सारा लिखा है इसमें, तो इसके लिए आपको याद रखना है ए और बी हमको निकालना पड़ेगा। तो इसका फार्मूला होता है इसमें ये हो जाएगा बी स्क्वायर बराबर होता है A square one minus E square. अब ये क्या करके समझ में आएगा, ई मतलब उत्केंद्रता होता है, तो हमको ई निकालना पड़ेगा। तो यहाँ से ये हो जाएगा, ये फार्मूला है बी स्क्वायर बराबर A square one minus E square. अब मान रख देंगे, अब डायरेक्ट ऐसे भी रख सकते हैं। देखिए बी स्क्वायर का मान कितना आया था, सोलह, तो आप सोलह लिख सकते हैं। ए स्क्वायर का मान कितना आया था, छत्तीस, तो डायरेक्ट छत्तीस लिख सकते हैं। और ये हो गया one minus E square. Clear हुआ? अब इस छत्तीस कहाँ आएगा, इसके नीचे में आ जाएगा, बराबर कितना हो गया वन माइनस ई स्क्वायर। छत्तीस गुणा में है तो भाग में आ गया, कट जाएगा चार चौक सोलह और चार निया छत्तीस, तो कितना आया चार बटे नौ बराबर one minus E square. E square को इधर ले आना तो ये क्या हो जाएगा, माइनस को उल्टा क्या हो जाएगा प्लस, और चार बटे नौ को इधर ले आना तो यहाँ प्लस रहता है, प्लस उल्टा क्या हो जाएगा, माइनस। तो तिरक गुणा होगा, नौ एकम नौ, नौ में से चार गया पाँच बटे नौ, समझ में आया? देख लीजिए नौ एकम नौ, नौ में से चार गया पाँच बटे नौ, ई स्क्वायर बराबर। अब ई का मान निकालेंगे तो ई का मान निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ई बराबर ये स्क्वायर इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, करणी पाँच बटे नौ। चूंकि पाँच का वर्गमूल नहीं होता तो करणी पाँच ही रहेगा और नौ का वर्गमूल कितना हो जाएगा, तीन। ये ई का मान है, ई मतलब होता है उत्केंद्रता। तो पाँच का ये करणी पाँच ही रहेगा, नौ का क्या हो गया, तीन, करणी से बाहर आ जाएगा, तो ई का मान निकल गया, यही उत्केंद्रता है। इतना समझ में आ गया होगा। अब आगे देखते हैं उसके बाद क्या करना है इसमें, उसके बाद लगाना नाभिया। तो नाभि, नाभि भी पूछा है इसमें, तो नाभि यहाँ से आपका हो जाएगा, यहाँ देखिए तो यहाँ क्या लिखेंगे आप, नाभिया लिखना, उत्केंद्रता तो निकल गया, यहाँ से नाभिया लिख देना, नाभिया। तो इसका नाभिया का फार्मूला होता है, नाभि जो निकालेंगे तो इसका होता है plus minus A E zero. तो यहाँ से देखिए ये प्लस माइनस हो गया, ए, ए का मान हम निकाल चुके हैं, ए का मान क्या निकाले थे, छः, तो ये कितना हो गया छः गुणा ई, ई का मान अभी निकाले, कितना निकाले, करणी पाँच बटे तीन, तो क्या हो जाएगा करणी पाँच बटे तीन और ये जीरो, तो यहाँ से ये हो जाएगा तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तो प्लस माइनस दो करणी पाँच और ये जीरो। क्लियर हुआ? तो इतना हो गया। अब निकालना इसका शीर्ष, तो शीर्ष का फॉर्मूला होता है, शीर्ष निकालेंगे तो शीर्ष का होता है प्लस माइनस ए और ये जीरो। तो अब ए का मान तो हम निकाल ही चुके हैं, ए का मान क्या निकाले थे यहाँ से, ए का मान छः, तो कितना हो गया ये प्लस माइनस छः और ये जीरो, तो इसका शीर्ष निकल गया। अब निकालना है दीर्घ अक्ष और लघु अक्ष। तो दीर्घ अक्ष का फार्मूला होता है दीर्घ अक्ष की लंबाई, तो दीर्घ अक्ष का होता है टू ए, तो यहाँ टू ए तो क्या हो जाएगा दो, ए का मान क्या निकाले हैं छः, तो दो छक्के बारह। फिर निकालना है लघु अक्ष, तो लघु अक्ष का फार्मूला होता है टू बी, और बी का मान क्या निकाले थे हम लोग चार, यहाँ से आप देख सकते हैं चार, तो कितना हो गया दो चौक आठ। तो इस प्रकार ये क्या है निकल गया सबका, ये आठ, यहाँ से ये बारह और ये, ये शीर्ष हो गया, ये नाभि हो गया और ये वाला क्या हो गया उत्केंद्रता हो गया। ये यही सब क्या करना था इसमें निकालना था। बहुत ही आसान है, एग्जाम में पूछता ही है, इसलिए इसको क्या करना है आपको अच्छे से बनाना है। देखिए एक और इसमें पूछा है नाभिलंब जीवा की लंबाई, तो इसको याद रखना है आपको, नाभिलंब जीवा की लंबाई, नाभिलंब जीवा की लंबाई, तो इसका होता है टू बी स्क्वायर बटे ए। तो टू बी स्क्वायर का मान निकाले थे क्या? चार, और ए का मान क्या निकाले थे? छः। बी स्क्वायर का मान डायरेक्ट, बी स्क्वायर का मान सोलह था, सॉरी बी का मान चार था, बी स्क्वायर का मान क्या था? सोलह, और ये क्या हो जाएगा, इसको कटा देते हैं तो यहाँ से क्या हो जाएगा, कट जाएगा, दो तिया छः हो जाएगा, दो एकम दो, दो तिया छः, तो कितना बच गया? सोलह बटे तीन। इसको याद रखना, बी स्क्वायर का मान सोलह था, तो सोलह बटे तीन क्या हो गया, ना, नाभिलंब जीवा की लंबाई। इसमें एक चीज़ और याद रखना, अगर यही क्या होगा, जैसे ए का मान अगर छोटा होगा और बी का मान बड़ा, तो ये सब उल्टा हो जाएगा। कैसे कैसे उल्टा हो जाएगा, इसको आपको याद रखना है। अगर यहीं पर जैसे मान लो बी छः रहता और ए चार रहता, मतलब बी का मान बढ़ रहा था, तो ये उल्टा हो जाएगा, बी पहले आ जाएगा, ए बाद में आ जाएगा, मतलब ए स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर हो जाएगा। और वैसे ही ये इसका अगर सिर्फ नाभि निकालेंगे तो ये जीरो पहले आ जाएगा और इधर हो जाएगा प्लस माइनस बी ई हो जाएगा। वैसे ही ये जीरो शुरू में लिखना है और इधर प्लस माइनस बी हो जाएगा। दीर्घ अक्ष में ये टू ए का टू बी हो जाएगा, ये लघु अक्ष में टू बी का टू ए हो जाएगा, और नाभिलंब में टू बी स्क्वायर है तो ए ऊपर जाएगा, टू ए स्क्वायर बटे बी हो जाएगा। इसको आपको याद रखना है।